Patna के सालिमपुर अहरा में हुए Blast की जांच के लिए एटीएस और एफएसएल की टीम को बुलाया गया है। वहीं जांच के दौरान हादसे वाली जगह पर टीम को किसी प्रकार का विस्फोटक सामान या स्प्लिंटर नहीं मिला। साथ ही बम Blast का कोई भी सबूत नहीं मिला है। एटीएस और एफएसएल से मिली शुरुआती रिपोर्ट के आधार पर एसएसपी ने स्पष्ट किया कि हादसा बम Blast से नहीं हुआ था, बल्कि गैस लीक की वजह से हुआ है।
और मैंने आपको बताया था, मैंने कि पीएमसीएच में मैं गया था, पेशेंट से मिला था, डॉक्टर जो ट्रीट किए उनसे भी बात की थी। एफएसएल की टीम के बारे में मैंने आपको बताया था, टीम आ गई थी, टीम ने मुआयना किया है और इसमें स्पष्ट है कि इट इज़ नॉट एक्सप्लोजिव, कोई बम Blast नहीं हुआ है। घटनास्थल पर तीन सिलेंडर थे, दो सिलेंडर खाली है पहले से, एक सिलेंडर कल आया था वो भी खाली है और सिलेंडर जो था उसका पाइप फटा हुआ है। तो जो एफएसएल की टीम का वर्जन है वो ये है कि गैस लीक हुआ रात भर और वो गैस किचन में जमा हो गया और सुबह जब भी उसको माचिस से जलाने का प्रयास किया गया है तो वो उतना जमा हुआ गैस एकाएक जला है, उसकी वजह से शॉक वेव बना है। और जो दो जो दीवार आप लोग देख रहे हैं, एक दीवार अगर आप लोग माइन्यूटली देखिएगा तो एक दो इंच का दीवार है, एक पाँच इंच का दीवार है, उसमें कोई छड़ और कोई सरिया नहीं है, उसको उसने गिरा दिया है। एक्सप्लोजिव का इंजरी, जैसा कि मैंने आपको बताया, पीएमसीएच के डॉक्टर ने ही बोला है किसी को एक्सप्लोजिव का इंजरी नहीं है, सबको बर्न इंजरी है।
सालिमपुर अहरा के गली नंबर एक के जिस मकान में Blast हुआ वो अर्जुन साव नाम के व्यक्ति का मकान है। मकान के फर्स्ट फ्लोर पर अड़तीस साल के बैजनाथ महतो अपने परिवार के साथ किराए पर रह रहे थे। सुबह के वक्त सभी सोए हुए थे। Patna पुलिस के अनुसार सत्तर साल की मां गंगजला देवी गैस चूल्हे पर पानी गर्म करने गई थी। उस दौरान चूल्हे के बर्नर से तेज आवाज होने लगी, जिसके बाद बर्नर को बंद कर दोबारा ऑन करने की जगह वृद्ध महिला ने माचिस जला दी। इसके बाद ही काफी तेज Blast हुआ।
जांच में यही पाया गया कि जो भी उसके जो गैस पाइप थे वो कटा हुआ था थोड़ा सा, वो चूहा के द्वारा थोड़ा कटा हुआ था, उसे लीकेज था। किचन जो है वो काफ़ी कंजेस्टेड था और जो वेंटिलेशन का था, वेंटिलेशन वो बाहर में था, वो बहुत ही कम वेंटिलेशन था। तो शॉक वेव की वजह से जो है जब भी वहाँ पे जा कर के गैस जलाया गया है तो अचानक जो है एक्सप्लोसिव मिक्सचर बना है एलपीजी का और उसकी वजह से जो शॉक हुआ। नो एक्सप्लोसिव सब्सटेंसेस कोई नहीं है।
वहीं इसी वजह से गंगजला देवी के चेहरे का 40 प्रतिशत हिस्सा जल गया है। साथ ही घर में मौजूद बैजनाथ महतो का चेहरा आंशिक रूप से जला है। पैंतीस साल की इनकी पत्नी रेखा देवी, सात साल की बेटी माली कुमारी और छह साल के बेटे गोलू कुमार का शरीर और चेहरा आंशिक रूप से जला है, जबकि दस साल की बेटी मनीता कुमारी के चेहरे का तीस प्रतिशत हिस्सा जल गया है। वहीं Blast की वजह से घर के गिरे हिस्से से साठ साल के तरकेश्वर पांडे गंभीर रूप से चोटिल हो गए। Punjab kesari tv के लिए Patna से संजीव कुमार की रिपोर्ट।